हेलो एन वेलकम बैक तो माइटूब चैनल सो आप मेजर्मेंट देख सकते हो अमरेला प्लाजो के लिए आप 3 और 4 मिटर तक फेब्रिक ले सकते हो अगर फेब्रिक की विट ज्यादा है तो 3 मिटर में हो जाएगा यह जोइंटिंग प्लाजो है अगर फेब्रिक की विट ज्यादा है 60 है तो विटर जोइंटिंग हो जाएगा अगर 42 है जोइंट करना पड़ेगा तो सबसे पहले हम वेस्ट का निशान लगाएंगे इसके बाद क्रॉच लेवल का निशान लगाएंगे वेस्ट को 4 से डिवाइट करेंगे और हीप को 4 से डिवाइट करेंगे तो क्रॉच लेवल आ जाएगा ना भी आ जाएगा उस में हाप प्लस कीजिए प्रेला प्लाजो में क्रॉच एरिया में ऐसे ही शेप देना है अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब और लाइक जरूर कीजिए हमारा जितनी भी लेंद है उसे उपर से टेप रखके गोलाई देंगे इतनी निशान पे फोड़ी पे राउंड शेप देंगे इस तरह से तो इस तरह से रखना है टेप को और राउंड गोलाई देना है तो यहां पे हमारा जोइंटिंग आ जाएगा आप देख सकते हो ऐसे हम फुल गोलाई दे देंगे अमरेला प्लाजो में या अमरेला इसकट बनाते है तो भी ऐसे ही देना है ड्राउंग को तो बड़ा डार्क करेंगे और पिर इसे कट करेंगे हम फैबरीक में भी ऐसे ही करेंगे जैसे हमने कागस पे किया है तो आप देख सकते हो 42 width है फैबरिक की तो चॉइंटिंग आ जाएगा अगर 60 है तो चॉइंटिंग नहीं आएगा फुल बन जाएगा तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा कटिंग आ जाएगा हम यहाँ पे जोड़ेंगे तो आप हम कट करेंगे यहाँ तो आप देख सकते हो आप क्रच एरिया में जैसे शेप दिया वैसे ही कट करना है वरना पिलीट्स पर जाएगी हम स्टिचिंग करते हुए करते वक्त तो आप हम गोलाई पे कट करेंगे तो आप हम इसे बचे हुए पेपर को उसके उपर रखें और कट करेंगे फेबरिक को ऐसे ही करना है इसके उपर रखना है जो भी बचा हुआ फेबरिक है पहले उसे निशान लगा देंगे हम जितना रखना है और इसे कट करेंगे इसे ही सेम शेप में हमें कट करना है सबसे पहले हमें निशान लगाएंगे इस पीछ अगर आप चैनल सब्सक्राइब नहीं किये तो फिली सब्सक्राइब और लाइक जरूर कीजे और एक कमेंट कीजे तो आप देख सकते हो हमने ड्रा कर लिया है अब हम इसे कटिंग करेंगे और इसे चित्पाएंगे तो फैब्रिक में करेंगे तो हम इसे स्टीच करेंगे इसके बराबर से कट करेंगे तो आप देख सकते हो हमने कट कर लिया है तो मैं इसे आप चित्काऊंगी अब हम दोनों साइट को कट करेंगे हम फैबरिक पे फोर फोल्ड करेंगे उसके बाद कट करेंगे तो आप देख सकते हो हमने एक अमरेला फ्लाजो की कटिंग कर ली है और जोइंटिंग भी लगाई है अगर आपको समझ आ गया है तो प्लीज कॉमेंट कीजे यह लाक और शेर जरू कीजे मेरी वीडियो को थैंक्स पर वाचिंग